सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम पाँच बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो को पूरा देख करके जाना, इसमें बहुत सारी बातें आप सबसे आज हम करने वाले हैं और एक एक करके उन सभी कमेंट्स को भी मैं दिखाऊंगा। यहाँ पर कुछ ऐसे भी कमेंट हैं जिनको सुनकर के आपको काफ़ी हंसी भी आएगी। जैसे कि एक यहाँ पर ये मैसेज लगा हुआ है, इसमें क्या लिखा है ऑल इंडिया पर कमेंट में कि यदि कोई पुरुष दो औरत रखे हैं तो फैमिली सर्वे में शादीशुदा के सर्वे जो होगा तो उसमें क्या भरा जाएगा, यानी एक का भरेंगे या दोनों का भरेंगे या क्या कैसे भरेंगे। यहां तक कि उन्होंने लिखा है कि शादीशुदा का सर्वे हो, हो गया है या फिर रखेल का, यानी दो दो जो महिलाएं रख रहा है पुरुष, अब उनका क्या होगा। तो देखो, ऐसे कोई चीजें नहीं है जो आपको इस तरह से सोचनी या भरनी है। देखो होता क्या है, अगर किसी व्यक्ति की जो लीगल शादी हुई है, जैसे कि लिखित में या वैसे टाइप से हुई है, तो उन्हीं महिला का हर जगह नाम चलता होगा तो उनका भरा जाएगा। और अगर जो है दोनों लोगों की शादी विधिवत तरीके से हुई है तो फिर वहां के केस में थोड़ी दिक्कत होगी। तो इस सर्वे में दो दो ऑप्शन तो पत्नी के लिए अभी तक तो दिखाई दिए नहीं है, तो ये एक दिक्कत बहनों आने वाले समय में सर्वे के दौरान आप सबके लिए बनेगी। अभी जिन बहनों को नहीं पता उनको भी बता दें, पोषण ट्रैकर पर फैमिली सर्वे का एक मॉड्यूल जोड़ दिया गया है जिसमें फैमिली सर्वे कराया जाएगा। अब उसमें ये दिक्कतें आएंगी, अगर कोई पुरुष की दो दो महिलाएं हैं तो इस केस में यहां पर ये देखने को आपको मिलेगा। तो यहां पर कैसे फिर उनको भरेंगे और किसको भरेंगे, ये एक बड़ा पॉइंट होगा। इस मामले में आप चाहें तो अपने विभाग से सलाह ले सकते हैं, और बाकी तो समझदार लोग ये भी जानते हैं। देखो कुछ ऐसी भी कंडीशनें थी, अब वो महाभारत वाला आप वो उठा लो, वो पांचाली वाला एक केस उठा लो, तो ऐसे में ऐसे केस नहीं होते हैं। जो लिखित में है, जो वैसे है, यहां पर कोई स्वयंवर जीत करके जैसा तो है नहीं कि जितनी मर्जी आएगा कोई उठा करके घर चला आएगा, दो रख लिया, तीन रख लिया, चार रख लिया। और जनरली दो अगर होंगी भी तो या तो किसी की एक की डेथ हो जाती है तो दूसरी शादी करता है, या फिर किसी कारणवश जबरदस्ती या कैसे भी करके एक तो कर लेता है या हो जाती है दबाव में, बाद में जो है फिर वो कहीं भाग करके दूसरी जगह शादी कर लेता है। तो ऐसे केस में सलाह ले लें अपने विभाग से कि किसका नाम क्या भरा जाए और उनके परिवार में जो लिखित रूप में वो जिसको आगे बढ़ाना चाहें उस हिसाब से, और उसके प्रमाण भी हो तभी आप भरें। ये हमारी सलाह है कि बिना प्रमाण के ऐसे ही ना भर दें कि ये फलानी उनकी पत्नी हो गई, पता चला शादी ब्याह बेचारे करके लाए किसी दूसरी बेटी को और बाद में भगा करके लाए किसी और को, और उसके बाद उनका नाम वहां भरवा दिया गया, और जो मेन शादी करके आई थी उनका कहीं पत्नी के नाम में नामो निशान तक नहीं। तो कहीं ना कहीं ये मुद्दे गंभीर हैं।
और इसीलिए सबसे पहले मैंने इसी पॉइंट को यहाँ पर रखा था। इन शब्दों पर मत जाना क्योंकि ये कुछ ऐसे अटपटे शब्द हैं जो कि समाज में ठीक नहीं रखते। एक तो ये रखेल शब्द, ऐसे चीज़ों को यूज़ करना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। बाकी अब क्या करें, समाज है, तरह तरह के लोग हैं और सब कुछ करते हैं और दिक्कतें बहनों को यहाँ पर कुल मिलाकर के आएंगी इन मामलों में। और देखो, मेरी अगर सोच बताएं तो शादी एक से करो ठीक है, हो जाए तो सही, नहीं है सही तो जीवन ऐसे अपना गुजार लो, वो ज़्यादा बेटर है। आप एक करो, दो करो, तीन करो, चार करो, ये एक तरह से मुसीबतें हैं और किसी किसी की एक नहीं हो रही है और कोई कोई दो दो तीन तीन शादी किए बैठा है। खैर आगे सुधांशु भैया जी नमस्ते, हम आनंद जो है नगर जिला महाराजगंज से हैं और हमारे यहाँ हजार रुपया आया है, आज आया है हजार रुपये, ऐसा इन्होंने लिखा। तो संभवतः होगा अगर तो बीएलओ का होगा या अन्य झाड़ू पोछा वाला वो जो आना था रजिस्टर वाला वो हो सकता है, अन्यथा मानदेय पीएलआई जैसा तो कोई यहाँ पर चांस है ही नहीं। अब तो ऐसा लगता है कि यूपी में और अन्य जगह भी होली से पहले अब मानदेय मिलने से रहा। रीजन इसका एक और ये बड़ा है कि एक तो चुनाव और दूसरा बहनों आप सबको मैंने एक दिन बताया था कि बोला गया था बहनों का जो वो है उसका सत्यापन करना है, उनके आधार का और मोबाइल नंबर का। जब तक ये काम नहीं होते तब तक बोल दिया गया था मानदेय भी बाधित रहेगा, ऐसा भी लेटर आपने एक जगह देखा है। और इसीलिए अब कहीं पर भी कोई गुंजाइश नजर नहीं आती कि होली से पहले बहनों को उनका मानदेय मिल पाएगा। अगर जिले के अधिकारी उन कामों को समय से निपटा लेते तो शायद पैसा आ भी जाता। यहां पर अगला कमेंट है, हमारे यहां तो नेफेड वालों ने पन्नी नहीं दिए हैं और बोले हैं कि पॉलीथीन पर फोटो है इसीलिए नहीं देंगे। तो बिल्कुल उन्होंने सही किया है। काफी जगह लोग मान नहीं रहे हैं, जैसे कि हमारी अनीसा बहन है जालौन से, उन्होंने अवगत कराया है कि भैया जी मैंने ग्रुप में आपकी न्यूज डाली थी मगर लोग नहीं मान रहे हैं, बहनें बराबर पॉलीथीन में राशन बांट रही हैं। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सी बहनें हैं जो पॉलीथीन में, वही जिसमें योगी मोदी जी की फोटो है, उन्हीं से खूब राशन वितरित किया जा रहा है, जबकि ये सब चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है। साफ शब्द जो है कड़े शब्दों में निदेशालय से भी ऑर्डर आ चुका है, जनपदों के डीपीओ लोग भी जारी करने लग गए हैं, सीडीपीओ लोग भी बहनों को अवगत कराने लग गए हैं, लेकिन कहीं-कहीं के जो अधिकारी हैं जो ध्यान नहीं दे रहे इस मामले में, वहां की कार्यकर्ताओं को निर्देश नहीं दिए जा रहे और वो जबरन या यूं कहें मनमाने तरीके से, या कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो अपने सिवा किसी की सुनते ही नहीं, बेशक सामने वाला सही कह रहा हो और उनके फायदे और उनके हक अधिकार के लिए कह रहा हो, उनके अच्छे के लिए कह रहा हो, लेकिन उनको इससे फर्क नहीं पड़ता। वो खुद को ही सर्वे सर्वा समझते हैं हर एक मामले में, बेशक वो उन मामले में गलत हों। और यहां पर वो लोग गलत हैं जो पन्नियों में बांट करके वितरण कर रहे हैं। ये इसलिए नहीं कह रहा कि बीजेपी पार्टी को लेकर के मैं नहीं चाहता ऐसा हो वैसा हो, मुझे पार्टी से कोई मतलब नहीं, चाहे कोई भी पार्टी हो, सपा हो, बीजेपी हो, कोई भी हो, एक्स वाई जेड, मुझे वोट बैंक देने लेने बढ़ाने घटाने इससे क्या लेना देना, मेरा काम है जानकारी देना, जो सही जानकारी मैं वो दे रहा। अब आर्डर है ऐसे तो आपको बताना पड़ रहा है कि इन पन्नियों का इस्तेमाल ना करें तो भैया ना करें। विभागीय लोग, अधिकारी, आदेश सब कुछ हो रहा, फिर भी कुछ बहनों की ये चीजें समझ में नहीं आ रही, क्योंकि अब उनको शायद लगता है मोदी जी स्वयं योगी जी आकर के उनके घर जाएं और बताएं कि बहन आप इन पन्नियों का इस्तेमाल अब रहने दो करने के लिए, अन्यथा कोई विपक्षी पार्टी का व्यक्ति ऑब्जेक्शन उठाएगा और अगर चला गया निर्वाचन आयोग के पास में और आपकी शिकायत हो गई तो आपकी नौकरी के लेने के देने पड़ जाएंगे। तब कहीं शायद वो माने या हो सकता है तब भी ना माने, क्योंकि उनको लगेगा कि मोदी जी योगी जी उनको जो है कुछ होने ही नहीं देंगे, बचा लेंगे, जो भी उनकी मर्जी में आए। देखो मेरा साफ शब्दों में कहना है, मेरा फर्ज था, आदेश है तो बता दिया, बाकी उनकी मर्जी जो मन में आए वो करें। हमें फर्क पड़ता है अपनी इन बहनों से जो बातें हमारी मानती हैं और सच्ची जो है खबरें ऑल इंडिया की समय से देखती हैं, बस उनसे फर्क पड़ता है कि उनका अच्छा हो, उनके साथ जो है कुछ ऐसा सामने सीन ना हो जिससे उनकी नौकरी भी आफत में आए इन पन्नियों के चक्कर में या इन आदेशों के चक्कर में, क्योंकि विभाग ने तो आदेश निकाल दिया और बता दिया, अगर आप लोग पालन नहीं करेंगे, करेंगे तो विभाग थोड़ी आपको बचाएगा, वो तो कहेंगे हमने कहा था पन्नियों का इस्तेमाल ना करें, फिर भी क्यों किया। तो बढ़ावा दिया जाएगा कि आप पार्टी को बढ़ावा दे रही हैं आचार संहिता के दौरान, इसीलिए यहां पर इन नेताओं की छपी हुई फोटो कार्यालय से भी हटाने के लिए बोल दिया गया था, हर जगह से हटा भी दी गई। अगर कहीं है कोई जाता है ऑब्जेक्शन करता है तो उस पर एक्शन भी लिया जाएगा। ये कुछ चीजें हैं जिन पर आप सबको ध्यान में रखना होगा इन चीजों को। एक ये मैसेज आंगनबाड़ी भर्ती के बारे में जानकारी लेना चाहती हूं कि अभी तक वेबसाइट क्यों नहीं खुल रही है लखीमपुर खीरी की। तो देखो देख लो भाई, शायद खुल रही हो खीरी की, खीरी में तो शायद भर्तियां चल रही हैं। मैं सुबह डेली खबरों में बताता रहता हूं कि कौन-कौन से जनपद में भर्तियां एक्टिव हैं और कब उनकी लास्ट डेट है। अब देखना ना देखना वो बहनों आप लोगों पर निर्भर है कि आप सुबह के वीडियो देखती हैं कि नहीं देखती हैं। इस वीडियो में भी मैं समय मिलेगा, अगर वेबसाइट खुल जाएगी यूपी आंगनबाड़ी भर्ती वाली तो हम जनपदों के नाम बता देंगे। भाई साहब आंगनबाड़ी भर्ती की रिटायरमेंट की उम्र क्या है राजस्थान में? तो राजस्थान का वहां भी शायद बासठ ही होगा, यूपी में तो बासठ है और भी कई स्टेट में बासठ है। जहां पर तिरसठ था किसी किसी स्टेट में, वो भी धीरे धीरे करके बदलाव करके बासठ वर्ष ही कर दिए जाएंगे। इस बात का आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि बासठ वर्ष रिटायरमेंट की जो एक ये सीमा है, ये एक बात ऐसी है कि भारत सरकार या केंद्र सरकार से मान लीजिएगा प्रस्तावित जैसी है, तो अन्य राज्य भी इसको लेकर के आने वाले समय में बदलाव करते नजर आएंगे। तो अगर नहीं है तो बासठ हो जाएगी, और कहीं कहीं हो सकता है भाई साठ हो, लेकिन साठ ज्यादातर केस में नहीं मिलेगी, बासठ ही मिलेगी। और बासठ जो है ये रखी गई है। साथ ही यूपी में प्रावधान है एक साल का जो है वहां पर बोनस वाला जो मिलता है सेवावधि काल में जो एक्स्ट्रा काम करने को मिल जाता है। अगर आप मई वगैरह में, जून में, जुलाई में रिटायर होते हैं तो पूरे साल भर का आपको वो काम करने को मौका मिलता है। तो ये चीजें हैं। वार्षिक वृद्धि का लाभ इसको बोलते हैं आपके लेटर की भाषा में या रिटायरमेंट की भाषा में, वार्षिक वृद्धि का लाभ। अब देखो भैया जी, मैं यूपी आजमगढ़ से शकुंतला देवी बोल रही हूं। मेरा मानदेय 2022 अक्टूबर माह से रुका हुआ है, अब तक नहीं आया है। भैया जी आपसे रिक्वेस्ट है कि मानदेय जो है मेरा दिलाने का कष्ट करे। तो बहन, मैं या कोई और कोई भी आपका मानदेय स्वयं नहीं दिला सकता। आपका मानदेय रुका है तो आपको ही पत्राचार विभाग से लिखित में करना होगा। आप अभी तक मौखिक रूप से विभाग से संपर्क करती आई होंगी और विभागीय अधिकारी आपको मौखिक रूप से बस लॉलीपॉप देते रहे होंगे, जो कि हमेशा हर एक राज्य के जनपद में सेम यही मिलता है और वही दोहराते हुए चीजों को मुझे बार बार बताना पड़ता है। आप क्या करें, अपना एक प्रार्थना पत्र लिखें, सीडीपीओ को, डीपीओ को दें और एक डीएम को भी कॉपी दें। अब अगर इससे बात नहीं बनती है, मैं जानता हूं नहीं बनेगी, ले लेंगे, हाँ हाँ कर देंगे और डस्टबिन में चला जाएगा, कोई कार्रवाई आगे नहीं होगी। तो आप क्या करें, आरटीआई लगाएं इस मामले में, मानदेय के बारे में पूछें निदेशालय से और डीपीओ महोदय से कि हमारा मानदेय जो है बा, क्यों बाधित है और कब तक आएगा। ये सारी बातें पूछिए उनसे कि क्यों बाधित है भाई, 2022 से अक्टूबर से इनका मानदेय उन्होंने कहा बाधित है। तो आप सोचिएगा, अगर हाथ पर हाथ रख करके आप बैठेंगी तो बहन कुछ नहीं होगा। आप आरटीआई लगाओ, लिखित रूप में जब विभागीय अधिकारियों को जवाब देना पड़ेगा तो चीजें वो होंगी। और ऐसे आप डीएम को भी वहां पर कुछ ना कुछ चीजें जो है वहां तक भी मामले को यानी पहुंचाएं और उनसे भी मामले में गुहार लगाएं। ये लिखित रूप में आपको चीजें करनी होंगी, मौखिक रूप से कुछ भी नहीं होता। सैकड़ों काम होते हैं हर एक बड़े अधिकारी के पास, तो सुना उन्होंने जिसका भी भूल गए, ये चीजें चलती हैं। अब देखो यहां पर क्या है, यहां पर आप हमें ही ले लो उदाहरण स्वरूप, मैं कोई उतने बड़े लेवल पर नहीं, उतनी जिम्मेदारी भी नहीं है, फिर भी आप देखती हैं मैं फोन से किसी से बात नहीं करता, ऑडियो कॉल जो बहनें वॉइस मैसेज भेजती है मैं उनको भी नहीं सुनता। रीजन है वो सब इधर उधर हो जाएंगे, पता नहीं चलेगा कौन किसकी समस्या थी या क्या हुआ। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं लिखित में आप भेजो, जैसे कमेंट आ गए लिखित में, व्हाट्सएप पर मैसेज आ गए लिखित में, हमें समय मिलेगा हम तब उन चीजों का पूरा स्क्रीनशॉट लेकर के चीजों को रख पाएंगे। और चैनल पर यहां डिस्कस करने के दौरान सारी चीजें आंखों के सामने होंगी कि कौन बहन थी, क्या समस्या थी, तो हम उस पर कुछ कह पाएंगे। अब मान लो आपने फोन किया, बताया, हमें क्या याद रहेगा एक दिन में? तो अगर ऐसे फोन वाला सिस्टम चले तो मैसेज तो सैकड़ों में आते हैं, तो फोन भी सैकड़ों में आएंगे। अब किस किस का क्या याद रहेगा कि फलानी बहन ने क्या कहा था, उनका क्या समस्या था।
कुछ नहीं हो पाएगा। इसीलिए हर एक अधिकारी के पास जब आप जाएं तो अपने प्रार्थना पत्र टाइप से एप्लीकेशन लिखें। ऐसे ही बैंक में जाती हो बहनों, चाहे तो बैंक वाले आपके काम बहुत से होते हैं जो बिना एप्लीकेशन के करवा लें। क्यों एप्लीकेशन कराते हैं? ताकि पता चले आपके अकाउंट से रिलेटेड क्या काम होना है और जब उनको समय होगा आसानी से तब उन चीज़ों को करेंगे। लिखित में एक साक्ष्य भी उनके पास रखा रहेगा कि हाँ अपने खाते पर आपने ये काम ऐसे कराया, इसके लिए प्रार्थना पत्र लिखा। तो सारी चीजें सीक्वेंस से चलती हैं। अब देखो यहां पर एक मैसेज है, हेलो सर, क्या एससी वालों का भी आय प्रमाण पत्र नया लगेगा? तो देखो चाहे एससी हो चाहे ओबीसी हो चाहे कोई भी कास्ट की जो है श्रेणी का वैकेंसी निकला हो यानी पद हो, कोई भी आवेदन करता हो, तो जो आय प्रमाण पत्र है, निवास है, वो दोनों जो चीजें हैं वो लगेंगी नई। और नई का मतलब ये है कि छह महीने तक की लग जाएंगी। अगर हाल ही में जो छह महीने के छह महीने या पांच महीने हुए हैं आपको बनवाए हुए तो लग जाएगा। छह महीने के पहले का अगर कोई बना हुआ है आय, जात, निवास ये वगैरह, तो वो चीजें नहीं लगेंगी। और ये सबका लगना है तो अपना नया बनवा लो, टाइम नहीं लगता है। और बहुत दिन से मैं बार बार ये चीजें बता भी चुका हूं। और एक साल पहले भी भर्ती आई थी, आदेश दिखाया था, शासनादेश, उसमें भी सारी चीजें मैंने उसी टाइम पर भी बता दी थी। अब देखो भैया जी, हमारे यहां भी कार्यालय से सूचना मिल गई थी, इसीलिए हम लोग इस महीने राशन वितरण में पॉलीथीन किसी को नहीं दिया। तो देखो समझदार बहनें हैं जो अपनी सारी चीजों को जो आदेश आता है उनको मानती हैं, और ताकि कोई दिक्कत ना हो। भाई हमें, मैं ये नहीं कहता कि हमेशा आप दूसरों की ही सुनो, मैं ये कहता हूं दूसरों की सुनो, सुनना जरूरी होता है, सुनो, उसके बाद फिर जो आपको सही लगे वो करो। काफी लोग ऐसे होते हैं किसी की सुनते ही नहीं है, अपने में ही मस्त रहते हैं, बेशक सामने वाला सही कह रहा हो, उनके ही भले के लिए कह रहा हो, लेकिन फर्क नहीं पड़ता। आंगनबाड़ी बहनों का आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए कौन सा ऐप डाउनलोड करना है बता दीजिए। तो बताया तो मैंने बहनों सैकड़ों बार होगा, आयुष्मान ऐप है और मैंने बहुत बार बताया है। आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए आयुष्मान ऐप डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से। और पहले भी बहनों ने जो बनाए हैं वो भी उनको तो पता ही होगा, अब इन्होंने हो सकता है ना बनाए हो, जैसा भी हो, तो आप आयुष्मान ऐप डाउनलोड कर लें। भैया जी राम राम, होली का त्योहार सिर पर है और बहनों को पिछले महीने का मानदेय अभी तक अता पता नहीं है। अपनी मेहनत के पैसे के लिए भी बहनों को हर बार विभागीय अफसरों से ऐसे मिन्नत करनी पड़ती है जैसे बहनें भीख मांग रही हों। इन लापरवाह अफसरों के लिए हम सरकार से प्रार्थना करते हैं कि इनके वेतन में भी उतनी देरी की जाए जितनी देरी ये निचले कर्मचारियों के मानदेय अथवा वेतन बनाने में करते हैं। हम सरकार से बहनों के मानदेय को शीघ्र अतिशीघ्र भेजने की सादर प्रार्थना करते हैं। अनिल राठौर, फिरोजाबाद, उत्तर प्रदेश से। बड़ी ही शालीनता से और बड़े ही अच्छे तरीके से और सही चीजों को उन्होंने अपने यहां पर रख करके बात को आगे बढ़ाया। देखिएगा ऐसे होता है मैसेज करना, क्योंकि जिम्मेदारी जिस पर है उनको पता है किस पर है, कौन लापरवाही बरत रहा। लेकिन इन मामलों में आपने देखा है मध्य प्रदेश में जो मामा जी शिवराज चौहान थे मुख्यमंत्री, तब उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ऐसे आदेश बना दिए थे कि जब तक निचले कर्मचारी का पैसा नहीं तब तक जो है बड़े कर्मचारियों के वेतन का भुगतान नहीं। तो लेकिन आज भी आप देख रहे हैं एमपी के बहुत से जनपद हैं जहां पर अधिकारी कुछ नहीं मान रहे हैं, बहुत से लोगों का अभी भी पैसा नहीं आया फरवरी का एमपी में ही, और कुछ जिले हैं एमपी के जहां पर पैसा पहुंच गया। तो लापरवाही बरतने वाले कुछ लोग होते हैं, वो करते ही रहेंगे। अब हो सकता है उनको काम वाम करना ना आता हो या इस बारे में ज़्यादा जानकारी ना हो, दो चार जनपदों में जब चीज़ें हो जाती होंगी तब उसके बाद वो देख सुनकर वैसे ही वैसे कॉपी करने की कोशिश करते हो, ऐसा संभवता हो सकता है, लेकिन चांस कम है। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट जो उन पदों पर तैनातियां की जाती हैं तो वो पढ़े लिखे लोग होते हैं। अब फिर सवाल यही आता है घूम फिर करके, फिर तो वो लापरवाही बरत रहे हैं। तो दो में से चीज तो एक ही होंगी, या तो उनको पता नहीं होगा, जानकारी नहीं होगी तो चीजें लेट होती हैं, या फिर पत्राचार सही से वो नहीं कर पाते, या फिर उनका यही हुआ कि वो जानबूझ करके भी अनसुना करते, अनदेखा करते, लापरवाही करते हैं। इन्हीं में से तीनों में से एक चीज तो जो है यहां पर आप देख रहे हैं कि जो है सही होगी। आगे फिर चलते हैं। हमारे यहां भी बहनें इसी तरह पॉलीथीन में पोषाहार दे रही हैं, क्योंकि यही पन्नी इस बार मिली है और अभी अधिकारी कोई आदेश नहीं दिए हैं। तो अधिकारी दें या ना दें, आप सबको पता है अधिकारी कितना ख्याल रखते हैं बहनों का, ये तो आप सब जानते ही हैं। तो अगर आपको निदेशालय के आदेश पर भरोसा ऑल इंडिया की खबरों पर है तो बात को मानो, आज नहीं तो दो दिन बाद, चार दिन बाद, छह दिन बाद खुद ही बता दिया जाएगा। पॉलीथीन में पोषाहार ना बांटने का ये जो प्रोसेस चलेगा, लंबा चलेगा, जून तक चलेगा। पॉलीथीन का मतलब ये है जिनमें योगी मोदी जी या किसी भी नेता की फोटो अगर है तो उन चीजों का इस्तेमाल नहीं होगा, ये बातों को समझ लीजिएगा। बाकी अगर बिना फोटो की पन्नियां हैं तो चलेगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पॉलीथीन का जो है विरोध नहीं है यहां पर, यहां पर नेताओं की फोटो का विरोध है, क्योंकि आचार संहिता लगने के बाद कोई भी पार्टी, कोई भी नेता अपना प्रचार प्रसार नहीं कर सकता, इसलिए इन चीजों पर बैन लगा दिया जाता है। अब कुछ बहनों को जो नहीं जानती हैं, शायद ना पढ़ी लिखी हो, उनको फर्क ही नहीं पड़ता, वो मानती नहीं या जानती नहीं, उनकी समझ में नहीं आता क्या ये चीजें हैं क्या नहीं, और वो अपने बेधड़क चीजों को कर रही हैं, और उससे दिक्कत नहीं होगी जब तक कोई व्यक्ति शिकायत नहीं करेगा। अगर कोई उनकी शिकायत कर बैठा तो फिर उनको भी दिक्कत। अब देखो भैया जी मानदेय नहीं आया, बहुत दिक्कत हो रही है, कल अपने भाई से एक हजार रुपया उधार लिया है। भाई जो है दुर्भाग्य ये है कि जो है ज्यादा ले लेते हैं, भाई दे भी देते हैं, पर जब खाते में पैसे आएंगे तो वापस भी देना पड़ेगा, इसलिए बस एक ही हजार ले लिए हूं और कैसे भी करके उधार व्यवहार से काम चला रही हूं। वाह रे तेरी सरकार, वाह रे मेरे प्यारे अधिकारी। तो देखिएगा इनका भी कमेंट कुछ लाजवाब ही रहा। इन्होंने भी अपने यहाँ क्या किया, अपने भाई से पैसे ले लिए। अब क्या करें, खर्चे चलाने हैं तो ऐसे करना पड़ेगा। नौकरी भी बहन कर रही है और फिर भी उधार लेना पड़ता है इस नौकरी में। तो समझ लीजिएगा कि हम सब किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं। खैर परिवार होता ही इसलिए है, ले एक दूसरे से ले दे करके ही पैसे जो है काम चलता है। एक ये मैसेज, आप सदा खुश रहें, मुस्कुराते रहें, सच्ची खबरें दे जो है बताने के लिए धन्यवाद।
सुनीता बहन कानपुर देहात से, इन्होंने मैसेज भेजा है, इनका पोषण ट्रैकर पर टीएचआर और एचसीएम में एचसीएम अब नहीं भर रहा, लिमिट रीच लिख गया। मैंने ऐसे मामले भी बहुत बार बताए। देखो, जब भी आप टीएचआर 25 दिन का भर देंगी, उसके बाद में तीन से छह वर्ष के बच्चों की मैं बात कर रहा, टीएचआर 25 दिन का भर देंगी तो उसके बाद महीने में होते तो अधिकतम तीस ही दिन आपके देखने को मिलेंगे जनरली। तो ऐसे में उसमें पांच दिन बचे, पांच दिन का फिर आपका एचसीएम भर पाया, उसके बाद फिर थोड़ी आप भर पाएंगी, महीने भर का तो पूरा भर दिया, क्योंकि एचसीएम और टीएचआर इनमें से कोई एक ही चीज आप भर पाओगी, इसीलिए एचसीएम भरो इसमें, टीएचआर ना भरो तीन से छह वाले बच्चों का। मॉर्निंग स्नैक्स वहां पर भरो, मॉर्निंग स्नैक्स भरो टीएचआर के बदले, और एचसीएम एचसीएम वाले कॉलम में यहां पर भरा जाएगा, तो चीजों में दिक्कत नहीं होगी। अब लिखा है सर जो बासठ की हो गई हैं वो रिटायरमेंट कौन से मंथ में होंगी? आ, ये प्रतिमा शर्मा बहन है मुजफ्फरनगर से। बहन डिपेंड करेगा कि वो कौन से महीने में रिटायर हो रही हैं। जैसे कि कोई मार्च में रिटायर हो रहा है तो वो अभी रिटायर हो जाएगा, मार्च या अप्रैल तक शायद था, तीस अप्रैल तक कोई रिटायर हो रहा होगा अगर, तो वो भी रिटायर हो जाएगा साथ ही में अभी। लेकिन अगर कोई मई, जून, जुलाई इन महीनों में जाकर के अभी रिटायर होगा तो फिर उसको पूरे साल का घूम करके 30 मार्च या 31 मार्च या 30 अप्रैल जो भी रिटायरमेंट की लास्ट वाली डेट होती है वो यानी पूरा लाभ मिल जाएगा वार्षिक वृद्धि का उसको, ऐसे समझिए। साथ ही सीमा श्रीवास्तव हैं, इनका एक मैसेज है, भैया जी प्रमोशन कब होंगे और एज आ, कुछ लिखा गया है, एज रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट सॉरी लिखा गया है। तो देखो प्रमोशन के लिए एज पहली बात तो अभी हो ही नहीं रहे और होंगे भी नहीं इतनी आसानी से। सत्रह का प्रमोशन अभी हुआ हाल पिछले साल, तो अब प्रमोशन का तो कोई चांस ही नहीं है कि आंगनबाड़ी बहनों का प्रमोशन इतनी जल्दी हो जाए। अगर होगा तो चैनल पर बताया जाएगा, अभी तो फिलहाल नहीं है। जिस दिन होगा तो चैनल पर खुद बताया जाएगा प्रमोशन के लिए अप्लाई हो रहा है या जैसा भी है, तो खबरों में अपने बने रहना, लेकिन अभी प्रमोशन नहीं हो रहे। और भी कुछ यहां पर कमेंट लगे हैं, लेकिन हम इन चीजों को अब कल अगले वीडियो में शामिल कर लेंगे ताकि वीडियो और ज्यादा लंबा ना हो।